हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं मानस आपको स्वागत करता हूं मेरा यूट्यूब चैनल Learning Temple में। सो दोस्तों, लास्ट क्लास में हम डिस्कशन किए थे इंडिया का रोडवेज के बारे में, सड़क पथ के बारे में, जो पार्ट वन कंप्लीट हुआ था। आज उस पार्ट टू को कंप्लीट करेंगे, इंडिया के सड़क पथ, भारत का सड़क सड़क पथ के बारे में और और कुछ जानकारियाँ हम यहाँ सीखने वाले हैं। ठीक है, तो अगर आप हमारे चैनल में नए आए हुए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, आपके दोस्त लोगों के साथ शेयर कीजिए। तो आज शुरू करते हैं फिर। तो देखते हैं पहला question, which national highway connects Agra and Bikaner. Agra जो कि ताजमहल जहाँ पर है यूपी में, उत्तर प्रदेश का आगरा से राजस्थान को बीकानेर को, राजस्थान का बीकानेर को कनेक्ट करने वाला नेशनल हाईवे कौन सा है? National highway number eleven. Then which national highway connects Jabalpur and Jaipur. तो जबलपुर कहाँ का है? मध्य प्रदेश का, और जयपुर राजस्थान। तो मध्य प्रदेश से राजस्थान, जबलपुर से जयपुर कनेक्ट करने वाली नेशनल हाईवे है national highway twelve, N H twelve. Then देखते हैं which national highway connects Delhi to Lucknow. Delhi to Lucknow connect करने वाला नेशनल हाईवे है N H twenty four. Then which national highway connects Allahabad to Varanasi, जो कि दोनों ही यूपी में है। तो इलाहाबाद से वाराणसी, इलाहाबाद और वाराणसी को कनेक्ट करने वाला जो नेशनल हाईवे है वो है N H twenty seven, N H twenty seven. फिर आगे बढ़ते हैं दोस्तों, आगे क्या है कि देखिए कि which national highway connects Barauni, Barauni to Lucknow. Barauni से लखनऊ कनेक्ट करने वाला जो रोड है वो है N H twenty eight. Then देखते हैं which national highway connects Gorakhpur and Varanasi, तो जो कि उत्तर प्रदेश में दोनों ही है। गोरखपुर से वाराणसी कनेक्ट करने वाला नेशनल हाईवे है एन एच ट्वेंटी नाइन। फिर देखते हैं which national highway connects Lucknow to Varanasi, UP का राजधानी लखनऊ से वाराणसी कनेक्ट करने वाला जो नेशनल हाईवे वो है N H fifty six. Then which national highway connects Kundannoor to Kundannoor and Willingdon, जो कि दोनों ही केरला में है, कोची के पास। कहाँ पर है? कोची पोर्ट के पास, जो कि सबसे छोटा वाला नेशनल हाईवे जो कि N H forty seven A Kundannoor to Willingdon connect करने वाला national highway N H forty seven. Then next question उसी के बारे में है, which is the shortest highway of India, जो कि N H forty seven A is the shortest highway of India. फिर देखते हैं आगे, which is the longest highway of India. So high India का सबसे लॉन्गेस्ट वाला हाईवे कौन सा है? एन एच सेवन, जो कि अभी नाम बदल कर एन एच फोर्टी फोर किया गया है। So what is the length of the longest highway of India, जो सबसे ज़्यादा लंबा वाला सड़क पथ नेशनल हाईवे तो उसका नाम, उसका लेंथ कितना है? तीन हज़ार सात सौ पैंतालीस kilometre, three thousand seven hundred forty five kilometre का डिस्टेंस है। और जो कि इसका ओल्ड नेम था NH seven old name, नया नेम क्या है? NH forty four. Then देखते हैं what is the length of the shortest highway of India. जो शॉर्टेस्ट हाईवे ऑफ इंडिया जो कि NH forty seven A, NH forty seven A जो कि कहाँ से कहाँ तक कनेक्ट करता है? कुंडान, Kundannoor junction of Madurai to Kochi city और कोची पोर्ट का जो विलिंगडन आइसलैंड है वहाँ तक कनेक्ट करता है, जो कि सिर्फ 5.7 किलोमीटर का है। देखिए 5.7 kilometre that connects Kundannoor junction of Maradu in Kochi city to the Kochi port at Willingdon Island. तो इससे वो है shortest, shortest distance of highway. फिर बात करते हैं गोल्डन क्वाड्रिलेटरल प्रोजेक्ट के बारे में। तो गोल्डन क्वाड्रिलेटरल प्रोजेक्ट क्या है? ये प्रोजेक्ट से जो कि चार मेट्रोपॉलिटी मेट्रोपॉलिटन सिटी को कनेक्ट करता है। जो बड़ा बड़ा चार सिटी है कौन कौन से है? एक है दिल्ली, फिर ये हो गया अपना नॉर्थ में, मुंबई हो गया वेस्ट में, चेन्नई साउथ में और वेस्ट में हो गया कोलकाता। ये टोटल कितना डिस्टेंस कवर करता है? 5952 किलोमीटर का ये डिस्टेंस कवर करता है गोल्डन क्वाड्रिलेटरल प्रोजेक्ट के अंदर आया जो रोड आ रहा है। ठीक है दोस्तों, तो देखते हैं फिर आगे बढ़ते हैं। सो दोस्तों देखिए, ये जो गोल्डन क्वाड्रिलेटरल प्रोजेक्ट है ये 5952 किलोमीटर का रोड पूरा कंप्लीट करता है। तो देखते हैं ये कहाँ और जो ये कौन सा प्रधानमंत्री के अंदर शुरू हुआ था, उस टाइम पे प्रधानमंत्री कौन थे। ठीक है, by which prime minister the golden quadrilateral project of India connecting the geographical land ends in all direction by road was conceptualise. तो किस प्रधानमंत्री के शासन के समय में ये गोल्डन क्वाड्रिलेटरल प्रोजेक्ट का जो प्लानिंग ये कब कंसेप्चुअलाइज किया गया था, कब इसको ला गया था ज़मीन पे? तो ये हमारे पूर्वतन प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी, जो कि भारतीय जनता पार्टी को बिलोंग करते थे, बीजेपी। ठीक है। So north south corridor connects between कहाँ से कहाँ तक? नॉर्थ साउथ कॉरिडोर जो है कहाँ से कहाँ तक कनेक्ट करता है? ये जम्मू कश्मीर का श्रीनगर से यहाँ तमिलनाडु का कन्याकुमारी, पूरा नॉर्थ नॉर्थ से साउथ। फिर देखते हैं सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन, जो ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर जो पूर्वी से लेकर पश्चिम भाग तक कनेक्ट करने वाली कौन सा है? पोरबंदर, गुजरात का पोरबंदर से आसाम का सिलचर तक ये east and west corridor road जो है कनेक्ट करता है।
ये नॉर्थ साउथ हो गया, फिर ईस्ट वेस्ट हो गया। फिर देखते हैं ये जो north south and east west corridor दोनों पर ये क्रॉस कहाँ पर किए हुए हैं, परस्पर को ये एक दूसरे को एक जगह पे जो क्रॉस करते हैं, इंटरसेक्ट करते हैं, वो जगह है झांसी, जो कि यूपी में है। कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश का Jhansi. East west and north south corridor both UP के झांसी में इंटरसेक्ट होते हैं और क्रॉस होते हैं। फिर देखते हैं maximum length of the corridor is in where. तो जो कॉरिडोर, ये total corridor east west and north south corridor, तो कौन सा स्टेट में ये कॉरिडोर का सबसे ज़्यादा लेंथ वाली रोड है, वो है तमिलनाडु। साउथ में आते हैं, साउथ स्टेट है ये तमिलनाडु। इस, इस तमिलनाडु स्टेट में सबसे ज़्यादा कॉरिडोर वाला लेंथ का रोड है। तो ये दोस्तों था इंडिया का जो रोडवे के बारे में काफ़ी कुछ जानकारी पिछले वीडियो में मिला था, और आज का ये वीडियो में मैं आशा करता हूँ आपको कुछ सीखने को मिला होगा। तो ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो हम बनाते रहेंगे आगे भी। उसके बाद एयरवेज है, फिर वाटरवेज है, डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक के लेके हम वीडियो ऐसे ही लाते रहेंगे। तो आप हमारे साथ बने रहिएगा। प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर नहीं किए हैं तो, और दोस्तों लोगों के साथ शेयर कीजिए। फिर जल्द, बहुत जल्द मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक thank you.